नवस्कार दोस्तो स्वागत एक और नए संदार वीडियों बात करने वाले हैं डैली होम गाड की नई भरती के बारे में आप में से बहूँ सारे लोगों ने पूछा हुआ है कि सर डैली होम गाड की बारे में जनकारी डिटेल में लेकर आईए मतलब क्या कि इसमें एज लिम जो है मेरे वीडियो में यही पूछे गए अलड़ी मैंने जो है दो वीडियो आप लोग के लिए बनाया हुआ है कि एक तो मैंने बनाया हुआ कि फॉर्म कैसे भरेंगी और एक मैंने स्वर्ट नोटिफिकेशन के उपर डिसक्स किया था यूकि अभी तक फूल वेकन्स यहाँ पे निकाली गए और इसका आवेदन भी सुरू हो गया है अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो यहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं तो इसी के उपर हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं तो चले फिन्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानत प्रइंट नहीं होने वाला है, इसके sellers कोई ex-services्म्राइट तो वह सकता है और a безопас कोई यहां भर सकता है, लेकिन इन के लिए जो क्वालिफिकेशन बोला गया वह सिर्फ और सिर्फ-, दसी-पास यहं पे बोला गया है, तो आप लोग समझ गए अब हम बात करते हैं इंपोटेंट डेट की कि इंपोटेंट डेट क्या है तो यहां पर देखेंगे तो इंपोटेंट डेट इन्होंने अलड़ी यहां पर वेबसाइट में स्टार्ट है और 13 फरवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं फी डिपो पर अप्लिकेशन फिशियां पे देना होगा भलू किसी भी केटेंगई से आता हो कोई दिक्कत यहां पर नहीं आने वाली है यह समझ के अब हम बात करते हैं कि आपको सेलरी डिक के बार थां कि वोलेंटेयर कहलाते है आपको थ्री लोग inner पर यहां पर यहां पर यह सर्वi यहां पे जो है जुआइन होते हैं इन्रॉल होते हैं और आपको एक सेवा करना होता है लोगों की मतलब सेवा करना होता है पुलिस वीभाग के अंतरगत आपको काम करना होता है वो लोग जिस तरह से आपको ड्यूटी देंगे उसी तरह से आपको काम करनी होती है होम गार्ड उनके न कंधे पर लिखा रहता है देली पुलीस होम गाड ऐसे लिखा रहता है कंधे पर तो वह ही आपको यहाँ पे बर्दी तो मिलेगा ही मिलेगा समझ रहे ना लेकिन कोई जो है यहां पे वो नहीं है आप भी इसमें अप्लाई कर सकते कोई दिकत नहीं हो ला एक चीज और benefits मिल जाता है कि इसमें salary आपको मिलता है लेकिन per day के हिसाब से मिलता है अगर आप काम जिस दिन करेंगे उसी दिन मिलेगा और जिस दिन आपकी duty जो है किस area में लगाया जा रहा है काम करने के लिए और कहां पर आपको जो है job location मिलागवाए अगर हम बात करें बिहार में home guard की तो बिहार में home guard की जो यहां पे salary होती है मेरे हिसाब से जो है 600 से लेकर 700 रुपय पर day के हिसाब से यहां पे जो है मिलता है और जो थोड़ा old ह हो चुके हैं उनको 1000 रुपय का सपास जो है यहां पे salary उनको मिलता है जो थोड़ा पुराने हो गए है तो ऐसे salary होता है पर डे के हिसाब से तो अगर 30 दिन काम करते हैं तो 30,000 रुपय हुआ सासु के हिसाब से काम करेंगे तो सात्री के 11,000 रुपय है तो आप मान के जाले 20,000 से लेकर 30,000 के 20 सापकी salary जो है starting में यहां पे हो सकती है यहां पे इन्होंने salary के बारे में अच्छे से details में नहीं दिया salary होता ही नहीं है समझ रहना हा लेकिन आपको पैसे मिलते हैं ऐसे ब होगा physical में क्या होगा कि friends आपको पले जो है height ना पी जाएगी पहले आपकी height होगी height के बाद आपकी running होगी यह दोनों आप qualify कर जाएंगे उसके बाद से आपका written exam होता है इसमें पहले आपका physical होता है लेकिन merit जो बनेगा written exam के base पे बनने वाला है हाँ final जो merit होगा वो सिर् Army, Navy, Air Force के current rates जो है जो पहले से serve कर चुके हैं किसी भी rank पे तो form भर सकते हैं और important date मैंने बताया यहां देखिया लिखा हुआ कि term of three years मतलब तीन साल के लिए आपको फिलहाल में यहां पे enrollment हो रहा है मतलब आपकी यहां पे home guard में आपकी enrollment हो रही है और maybe extended दो साल के लिए और extend यहां पे किया जा सकता है 15% के साथ 7,7% के साथ 27% reservation के साथ यहां पे लागू होगा तो यहां पे आप देख सकते हैं इसके बाएस से central पारा military force में अगर कोई इंडिट्स जो है अलड़ी सर्व कर चुका है वो भी यहां पे form को भर सकता है अब बात आती है eligibility की क्या हम other states से है तो form को भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं यह आप लोगोंने बहुँ ज़्यादा question किया हुआ है तो पहले समझ यह देखिए यह vacancy जो है ना Delhi के लिए है यहां लिखा हुआ citizen of India होना चाहिए and residence of national capital territory of India मतलब क्या कि आप इंडिया के निवासी तो होने ही चाहिए साथ ही साथ आप Delhi के भी निवासी यहां पे होने चाहिए तो ही आप form को apply कर सकती है Delhi के निवासी होने का क्या proof यहां पे मांगा गया है आप देख सकते है proof of residence of Delhi इसमें से कोई भी एक following documents आपके पास है तो यह proof of Delhi residence आप जो है माने जाएंगे जैसे कि यहां देख सकते है valid passport, election commission ID photo मतलब ए इसके बाद से यहां पे driving license आपके पास है issue by GNCT Delhi तो आप यहां पे eligible रहेंगे form बने के लिए मतलब इसमें से कोई एक documents आपको जो है न proof for residence of Delhi के लिए आपको देना होगा इसके अलावा bank passbook भी आप दे सकते हैं public sector bank का कोई भी account हो जिसके आपका photo और आपका residential address proof लिखा हो इस authorized government authority of revenue department के द्वारा तो आप form को भर सकते हैं इस तरह से निवास प्रमापतर हो गया और जो भी documents होता है तो यह आपका eligibility है मतलब क्या कि इसमें से अगर आपके पास को documents है तो आप Delhi के निवासी कहलाएंगे नहीं है तो आप eligible नहीं है समझ रहे हैं तो यह बहुत important बात है मतल पर उम्रसीमा जो है रखी गई है जिसका data birth का यहाँ पर देखेंगे तो range भी दिया हुआ है इस range के अंतरगत आप आते हैं तो आप form को apply कर सकते हैं इसके अलावा जो एक service man है और जो CAPF के candidates हैं उनके लिए ऑपर age जो है 20 वर्स से लेकर 24 वर्स के बीच यहाँ पर रखा गय कि क्या आप जो है इसके इसके बीच आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं या 20-45 वर्स के बीच आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं तो यह आपको age की गड़ना जो है करनी है एक एक 2024 को अब बात आती है कि इसमें height क्या होता है देखिए male candidates के लिए 165 cm height रखी गई है female के लिए 162 cm की height रखी कि यह तो आप form को apply कर सकते हैं एक चीज यहां पर ध्यान दीजेगा यह जो भी documents मांगे गए हैं आपके age limit qualification, reservation, bonus marks यह सब आपको जैसे original documents verification के समय आपको देना होगा और जिस दिन आपका advertisement issue हुआ है उसके पहले का यह सारा चीज आपके पास होना चाहिए तो ही आप य physical measurement and efficiency test जो candidates qualify कर जाएगा उसी को जो return test के लिए हाँ पे appear होना है अब यहां पे selection process जो होगा वो merit पे होगा finalize जो आपके bonus marks और जो आप return exam में performance करेंगे उसके base पे bonus marks किसको मिलेगा जो NCC होंगे या और बहुत सारे options से मैं आपको आगे बताऊंगा उनको आपको bonus marks मिलते हैं तो आप उस base पे अपना जरूर डिटेल्स को देंगे जब आपका physical हो जाएगा return हो जाएगा उसके बास से आपका medical examination होता है documents verification होते हैं police clearance certificate भी आपको देना होता है PCC जिसको बोलते हैं ताकि आपके उपर कोई दाग नहीं है यह चीज है अब यहां पे देखेंगे तो method of enrollment यह सबसे important बाते हैं तो दो stage में आपका होगा मैं आपको अलड़ी बताया पहला stage की बात करें तो आपका physical measurement test if it is test physical measurement test में आपका height ना पी जाएगी और running होगा running में देखेंगे जो race आपका होने वाला है ओ आपका अगर आपकी उम्र जो है 20 वर्स से लेकर 30 वर्स के बीच है तो आपको 1600 मिटर की running करनी है मातर 6 मिनट में 30 से 40 वर्स के उम्र सीमा में आप आते हैं तो 16 मिटर running करनी है आपको 7 मिनट में 40 से 45 वर्स की उम्र सीमा में आप आएंगे तो 1600 मिटर की running करनी है 8 मिनट में और जो ex-serviceman CPF हैं वो भी 1600 मिटर की running करेंगे 10 मिनट में यह किसके लि है यह जो भी आपका रणिंग होगा अब आती है फिमेल के लिए तो फिमेल में भी सोरो सो मीटर की रणिंग करनी होती है लेकिन उनको थोड़ा सा एक दो मिनट समय एक्स्टा मिलता है जैसे कि आपकी उम्र जो है बीस वर्स से लेकर तीस वर्स के बीच है तो इस वर्स से एक्स्टा मैं हैं तो आपको बारम ग जाएगा अब यहां आता है स्टेज़ टू तो जो candidates PT, PhD में qualify होता है उनको जो है न written test के लिए बुलाया जाता है written test आप देखेंगे तो 80 questions आपको यहाँ पर solve करने होते हैं 80 questions और यह 80 marks आपको यहाँ पर मिलेंगे 80 questions, 80 marks के होंगे और 90 minutes आपको समय यहाँ पर मिलने वाला है जिसमें से आप देखेंगे तो बोला गया कि 10th standard level का आपका syllabus रहेगा mathematics, general science, general intelligence and reasoning, history, culture, topography of Delhi इसके अलावा constitution of India, ancient Indian history and culture, geography and general knowledge current affairs जैसे आपके topics यहाँ पर रहने वाले हैं तो यह 8 topics से आपके question जो यहाँ पर बनने वाले हैं Hindi, English दोनों language में आपका exam होगा There shall be no written test for ex-servicemen and ex-CAPF मतलब जो ex-servicemen है, जो CPF है उनको कोई written exam यहाँ पर नहीं conduct करे जाएगा यदि उनकी जो है 10% से vacancy जो है qualifying होती है तो समय रहे ना, तो यह चीज है bonus marks सबसे important बात है जो आप form भरेंगे, तो आप पूछेगा क्या आपके पास NCC certificate है अगर आपके पास NCC certificate है, आपको 5 marks इसी तरह से bonus marks दे दी जाएंगे जिसे मान लिजे आपने return exam में जो है 40 नमर जो है मतलब gain किया हुआ है, मानते है 40 नमर आपको मिला हुआ हुआ है अगर आपके पास NCC है तो 5 नमर और यहाँ पर add हो जाए यानि 45 नमर पर आपका cut up बनेगा अब यहाँ देखेंगे तो B है तो 3 marks आपको extra bonus मिल जाएंगे A है तो 2 marks आपको extra bonus यहाँ पर मिल जाएंगे अगर आपके पास experience है as a home guard तो भी आपको हाँ पर 2 साल का है तो 3 marks 2 से 3 marks है तो 4 marks 3 से 5 marks है छे marks 5 years से जादा है तो आपको 8 marks bonus marks मिल जाती है तो आप ज़रूर mention करिएगा अगर आप इस तरह के candidates है तो और इसका certificate भी आपको लगे का documents भरिविकेंगे इन समय में यह मत पोलेगा कि हमने certificate मेरे पास नहीं नहीं आपको certificate produce करना होगा तभी तो आप वो लोग verify करेंगा हाँ आप जो है home guard है या already NCC में काम किये है अन्द NCC का training लिया है इसके अलवा in civil defense में experience है आपके पास तो उसके लिए भी अलग से आपके bonus marks दिया गया है कितने कितने साल का experience है उसी साब से तो आप ज़रूर mention करिएगा यह return exam के जो होते है ना उसमें आपको bonus marks जोडते हैं और उसी based आपका selection यहाँ पे होता है इसके अलवा आप देखेंगे तो यहाँ पे having certificate अगर आपके पास जो है minimum 2 साल का civil defense advance course में आपने certificate हासिल किया हुए तो आपको 3 marks मिलेंगे यह आपने जो है having a part time instructor course आपने कर रखा हुए तो आपको 3 marks extra मिल लाएंगे तो यह सब पूशे जा रहे हैं इसके अलावा आपको मैट्रिक इंटर का certificate आपको देना होगा तो यह सारे documents आपको लगते हैं निवास proof के तोर पर मैंने आपको बताई दिया वह आपको लगेंगे तो यह जो है आपका होता है अब यहां लिखा हुए ता final merit list for the enrollment will be made on basis of total marks obtained in written test मतलब आप written test में जो optent करेंगे marks प्राप्त करेंगे उसके base पर आपका final merit list बनेगा and bonus जो आपका होगा उसके base पर आपका final merit list बनने वाला है तो यही चीज है I hope आप लोग समझे होगे इस भरती के बारे में इसके अलावा आपका medical exam होता है medical exam आपका normal होता है आप यहां पर देख सकते हैं इसके अप्लिकेशन फी 100 उरुपया है यहां पर दिया गया है और how to apply तो मैंने एक form भरने का proper वीडियो बनाया हुआ है कि इससे आपको form को भरना है वो वीडियो नहीं देखें तो देख लीजेगा आपको मेरे इसी चैनल पर मिल दाएगा आप जाके चेक करिए तो I hope मैंने आप कोशक पूछे गयते कि क्या हम दूसरे राजस है तो apply कर सकते कि नहीं कर सकते है तो यह भी मैंने आपको जो है cover करके आपे बता दिया है आपके मन में इसके अलावा कोई भी doubt से comment है comment box में पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छा लागा तो please like कर दीजेगा अपने दोस्तों क को भी जरूर शेयर कर दीजेगा बहुत सर लोग यह पूछ रहे थे कि सर क्या हम mobile से form भर सकते हैं जी हां भर सकते हैं आपके पास mobile हो laptop हो computer हो जिसके थूर भी आप form भरना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि mobile से कैसे form को भरना है comment box में आप हमें बता सकते हैं मैं उसको पर अब भी पर उपर एक वीडियो लेकर आने की कोशिश करूंगा तेरा फरवरी लास्ट एड़े फॉर्म जरूर भर लीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में चाहिन